आखी के लिए नियू रोफिका टृट्चमेंट अगर किसी गनारग्जी फ़ह यह चीकी ऑलेफ्टाविव कई करेंब और डॉप्पी आश्युत पेले यहां जड में यहां च्हे बर जड में म में चल टो और वब सित बस और उपर नीचे यह देना है 1-2 इसके और ऊपर आकर एक- दो-ती- चार-貌न- छे और एक-दो-ती- चार- पान- है महलता जड में ऊपर नीचे और ऊपर भी ऊपर नीचे 6-6 बाद प्रेशर कितना देना है तो दर्द नी होना चाहिए अधिक लेकिन प्रेशर पूरा देना है फिर यह वाली उंगली यह गॉल ब्लेड को एक्टिबेट करती है लीवर को एक्टिबेट करती है तो एक दो तीन चार पांच है एक दो तीन चार पांच है इसी तरह से एक दो तीन चार पांच है एक दो तीन चार पांच है पहला काम पैर के उंगली से दिया इसके बाद हम ज प्रक्या लगा लो जंगाओं के रीचे तो बहुत अच्छा पहले केबल लेफ्ट हाई पर यहां से और यहां तक तीन जगे प्रेशर दें यह मैंने यहां प्रेशर दिया 6 सेकिंड का मिदल में इंसाइड प्रेशर जाए फिर यहां एक दो तीन चार पांच छे फिर घुटन यहां से और यहां तक तीन जगे प्रेशर दें यह मैंने यहां प्रेशर दिया 6 सेकिंड का मिदल में इंसाइड प्रेशर जाए फिर यहां एक दो तीन चार पांच छे फिर घुटने से जश्ट ऊपर एक दो तीन चार छे इसके बाद बाएँ हाथ और बाएँ तांग में 1 साथ ऐसे बैठना है ऊपर ऐक दो तीन एक दो तीन तीन इससे बनाने हैं यह धाट अईसे रहेगा यह बात ऐसे रहेगा इसका प्रेशन नीचे सीधा जाएगा यह वाला प्रेशन फट्रा इंसाइड जाएगा देखिए एक साथ का यह है दो तीन चार पांच शहे उसी तरह से मीचे है एक दो तीन चार इसके दो चक रिपीट करने हैं एक पहले की आप दुवार एक दो चार पांट शे बिडिल में दोनों प्रेशर पूरा डालना है हाथ और पैपर समान पांट शे एक दो तीन चार पांट शे दो सरकल रिपीट करने के बाद हमने यहां चेश्ट पर ध्यान रखना थोड़ी के नीचे यहां थाइमस ग्लेंड है इस थाइमस ग्लेंड को यहां इस टनम का यह वाला एरिया थाइमस को हमने यहां बारे बार रब करना है ऐसे कपड़ हमने पकड़ लिया 1 2 3 4 5 6 9 10 11 12 और यहीं से ऊपर 4 4 5 6 7 9 10 11 12 सेम काम इस साइड में भी करना है रैली साइड में 1 2 3 4 5 6 7 9 10 11 12 एक दो तीन चार पांचे साथ नो दुस जारे बारे ये करने के बाद हम ने ये प्रेशर दे लिए यहां आमपिट के अंदर भी इधर भी पांचे बार हलका सा ऐसे क्लॉकबाइट कर दें देख लें दर्द किसी अरिया में दर्द हो तो वहां छेकी जगे आठ बार कर देना यह मल है इधर दर्द है इसम तो आप बार दस बार कर दो नई है तो छे- Bunny यह एक सीक्वेंस हो गया इस सीक्वेंस के बाद इतना करने से ही बहुत परफेक्ट हो जाता हैर पाट्ट्ट्टू में में और स्ट्रॉन्ग इंफेक्शन को खतम करने के तरीके को आपको बताओ कंदादर्द, गर्दंदर्द, कमरदर्द गैस, एसिरिटी, माइगरिन बहुत सारे रहते हैं और अगर घुटनों की बीमारी आ गई तो एक-एक कदम पहाड जैसे लगने लगता है और जिंदगी बोच बन जाती है बीमारी की कोई उमर नहीं है आरोगे पीड लाया है बिना दबा, बिना साइड एफेक्ट के इतनी भयंकर बीमारीयों को रिवर्स करने का जबर्दस तरीका वेलनेस नियूरो थेरपी तो देल किस बात की अभी फोन उठाओ कॉल करो और अपने रोगों से अपनी बीमारीयों से पर्मनेंट छुटका रपाओ